Kashishnews के खास कार्यक्रम वोटर बोले में आप सबों का स्वागत है। मैं हूं संतोष सिंह और आज वोटर बोले कार्यक्रम में हम आपको कुशवाहा कम्युनिटी का माइंडसेट समझने की कोशिश कर रहे हैं। motihari विधानसभा क्षेत्र का ये इलाका है और गायघाट इलाका है जहां कुशवाहा की बड़ी आबादी है और कुशवाहा उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी से यहाँ पे चुनाव भी लड़ रहे हैं। चुनाव में दो ही मुद्दा है, या तो एक तरफ जातिवाद है, दूसरी तरफ राष्ट्रवाद है और दोनों अपने अपने तरीके से सेंधमारी की कोशिश कर रहे हैं। तो वाकई में राजनीति को जिस दिशा में ले जाने की कोशिश हो रही है और जिस मुद्दे पर राजनीति हो रही है उसमें जो स्थानीय मुद्दा है या फिर डेवलपमेंट का मुद्दा है वो पूरी तौर पे गौण हो चुका है। बस दो ही मुद्दे हैं। अगर लगातार अब चुनाव प्रथम फेज से लेके अभी तक अगर हम बात करें तो धीरे धीरे कह सकते हैं कि महागठबंधन का वो जो फेज है जिस फेज में उनकी ज़बरदस्त जा, जातीय गोलबंदी की बात हो रही है, क्या वाकई में वो गोलबंदी दिख रही है कि नहीं दिख रही है? हमने पहले भी दिखाया था कि महागठबंधन में जो सहनी वोटर की जो गोलबंदी है वो गोलबंदी, जितनी गोलबंदी खगड़िया में देखने को मिली, बाकी जगहों पे दरभंगा में भी वो गोलबंदी देखने को नहीं मिली। इसी तरीके से उपेंद्र कुशवाहा को लेकर जो गोलबंदी उजियारपुर में देखने को मिली वो बाकी क्षेत्रों में उस तरह की गोलबंदी देखने को नहीं मिली है। motihari में उम्मीदवार स्वाभाविक तौर पे उम्मीदवार उपेंद्र कुशवाहा का उम्मीदवार है, वो अखिलेश सिंह के बेटे चुनावी मैदान में है, उनको लेकर गोलबंदी हो रही है। तो क्या वाकई में ये गो, इस गोलबंदी का असर जो मतदाता है उन पर दिख रहा है कि नहीं, कि और किसी मुद्दे पर चुनाव हो रहा है? क्योंकि हर पॉलिटिकल पार्टी अपनी उसी गोलबंदी के आधार पर जीत का दावा भी कर रही है। और ये motihari loksabha क्षेत्र एक ऐसा loksabha क्षेत्र है जिसमें जो महागठबंधन के जो वोटर हैं, अगर उस जातीय गोलबंदी की बात करें तो सहनी भी काफ़ी संख्या में इस इलाके में है, कुशवाहा की भी संख्या काफ़ी है। उसके अलावा मुसलमान यादव का जो अपना एम वाई समीकरण है उसके लोग भी इस इलाके में काफ़ी हैं। अगर जातीय गोलबंदी की अगर हम बात करें तो अखिलेश सिंह एक बार इसी गोलबंदी के आधार पर वो चुनाव जीते थे। क्या वो दोबारा अपने बेटे के लिए भी उसी गोलबंदी के सहारे चुनाव जीत पाएंगे कि नहीं पाएंगे, ये मेरा मसला है। और हमारे साथ तमाम हम एक ऐसे गांव में आए हैं जो कुशवाहा बहुल्य गांव है, जरा हम इन्हीं से बात करते हैं। क्या वाकई में उपेंद्र कुशवाहा को लेकर जो bihar में एक पार्टी बनाई गई महागठबंधन, उसका असर है या फिर सभी तरीके से लोग वोट बाट कर रहे हैं?
सभी तरह के बात कर रहे हैं।
दोनों पार्टी को वोट मिल सकती है यहाँ पर। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि एक ही पार्टी को वोट मिलेगा, दोनों पार्टी को फिफ्टी फिफ्टी मिल सकता है यहाँ पर।
इसकी वजह क्या है? मतलब कुशवाहा बड़े नेता हैं, bihar में उनको महागठबंधन ने सम्मान दिया है, पांच सीट दिया है।
नहीं, ऐसा है ना सर, ऐसा है ना, यहाँ पर अखिलेश सिंह पहले जीत करके गए थे, एक बार भी दर्शन करने के लिए वो नहीं आए।
हाँ।
और ना लोकल आदमी है यहाँ का, और ना लोकल आदमी रहते हुए उसको टिकट नहीं मिला। बस
अच्छा, तो अखिलेश सिंह इससे पहले चुनाव लड़े थे, उस वक्त कुशवाहा उनके साथ था।
साथ था।
अच्छा, आप जरा हम इनसे बात करते हैं, जरा आप बताइए बाबा, आ, उपेंद्र कुशवाहा महा उपेंद्र कुशवाहा का नाम सुने हैं? सुने हैं। कुशवाहा का नेता लोग कहते हैं कि कुशवाहा का नेता है, तो वोट पे इस बार motihari में वोट होगा तो उसका कोई कुशवाहा को लेकर आप लोगों के प्रति क्या भाव है कि भाई दोनों पार्टी को वोट दीजिएगा या फिर कुशवाहा का पार्टी का खड़ा है उसको लेकर क्या सोचते हैं आप लोग?
अब तो जेने गाँव कही ओनही तो हमनियों के सब कोई के सहयोग बा, दूसर कौन चीज करे।
चुप रहिए। अच्छा, गांव के विचार जब हुई तो हुई, आ, आपका क्या विचार है?
हाँ, अब हमारा विचार ई बा कि हमनी के तो अभी कुशवाहा उनकरा के हमनी के चिन्हल ही नहीं किसन। ऐसे होता कि जगह जे चिन्हले बा उ जाई ओने जाई जाई
अच्छा, कुशवाहा को पहचानते ही नहीं है।
ना, हम नहीं।
अच्छा, इसलिए जो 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 पहचान का आदमी है उसको वोट दिया जाएगा।
हाँ,
अच्छा ठीक है, जरा आप भी बताइए, यही सवाल है।
हमनी के तो केवल खाली भाजपा के वोट देवे के बा, आ भाजपा के वोट नहीं देवे, मोदी जी के वोट देवे के बा। आ यहाँ हमनी के उहे उम्मीद रखले बा सत्तर पचहत्तर परसेंट भाजपा के वोट बा।
कोई जाति फैक्टर नहीं है,
ना कोई जाति फैक्टर नहीं, ये बात बा।
मोदी है।
हाँ, मोदी, खाली मोदी।
मोदी के
इहो नहीं कर कुछ कैले राधो मोहन, इनको के लोग चॉइस नहीं है करत, लेकिन मोदी जी के लोग वोट देता।
ना तो पाँच साल और रहे के बा मोदी का।
जरा आप भी बताइए कि भाई तो उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से अपनी बात बोले, आप जरा आप भी अपनी राय को रखिए।
राय को रखे हम जो भी है सो मोदी जी को वोट देंगे, उसमें कहीं दो राय नहीं है। चाहे कि पूरा देश को देख रहे हैं, हर जगह लाइन और बिजली और सेफ्टी हर चीज़ मिला, तो हम मोदी को ही वोट देंगे। राधा मोहन जी को नहीं दे सकते हैं, मगर मोदी के नाम पर ही वोट देंगे। और मोदी को जाति और कोई अथी नहीं है हमारा, जो अच्छा करेगा उसको वोट हम लोग।
अच्छा, एक जरा कुशवाहा जी के जरा आप भी आप जरा बताइए, आप आप इतने बीच में आप बड़ा मजबूती से बताइए कि क्यों कुछ आप दलील दे रहे थे कुशवाहा का।
देखिए, हम लोग का कहना यही है कि हम लोग जातिवाद के उपेंद्र कुशवाहा के नाम पर हम लोग और आकाश सिंह को हम वोट देने जा रहे हैं, जातिवादी के वजह से।
दूसरा कोई हम लोग का ये नहीं है। नहीं तो आकाश सिंह तो जैसे उनके पिताजी जब जीत के गए तो दोबारा आए नहीं है, लेकिन हम लोग उपेंद्र कुशवाहा के बदौलत उनको वोट दे रहे हैं।
मतलब उपेंद्र कुशवाहा को आप लोग मानते हैं कि आपका नेता है?
हाँ, नेता हैं, अच्छे नेता हैं उपेंद्र कुशवाहा, कुशवाहा के लिए अच्छे नेता हैं और हम लोग के लिए जो है बहुत कुछ किए भी हैं।
अच्छा, जरा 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 हम इनसे भी बात करते हैं कि हाँ, ये कुशवाहा का नेता की बात करते हैं। जरा आप ही बताइए कि वोट जो है जाति के आधार पर होगा या फिर मोदी के आधार पर होगा?
वोट जो है वो तो जाति के आधार पर भी है और मोदी जी के आधार पर भी है, लेकिन हम कुशवाहा हैं इसलिए हम उपेंद्र जी को वोट देंगे, क्योंकि विपक्ष में कुछ रहना चाहिए। जब विपक्ष खाली हो जाएगा तो लड़ाई झगड़ा किससे होगा उस समय, तो विपक्ष में भी चाहिए पार्टी। इसलिए ऐसे केंद्र में सरकार तो मोदी जी का ही बनेगा, लेकिन विपक्ष के लिए हम उपेंद्र कुशवाहा जी अपने कास्ट के हैं, इसलिए हम उनको वोट दे रहे हैं।
ये आप वोट आप नहीं दीजिएगा मोदी जी को तो मोदी जी की सरकार बनेगा, ये कैसे? वोट से सरकार बनेगा ना?
अनुमान है हमको, काफ़ी उनका वोट है, ठीक है, लेकिन विपक्ष में भी चाहिए पार्टी, पार्टी विपक्ष में रहना अनिवार्य है।
अच्छा,
तो मोदी जी के ऐसे सरकार बन रही है, लेकिन विपक्ष के लिए पार्टी चाहिए, इसलिए हम गठबंधन को उपेंद्र जी के चलते आकाश जी को हम लोग वोट दें।
मतलब ये संदेश कुशवाहों के बीच है कि कुशवाहा लीडरशिप रहना चाहिए उपेंद्र कुशवाहा के हाथ में, इसीलिए हम लोग कुशवाहा।
हाँ, रहना चाहिए भी और इनका चांस मिले उनको भी, कहीं ना कहीं चांस उनको भी मिले।
तो जरा बताइए कि ये जो वोट हो रहा है इस बार, दो तरह के राय हैं, जितने लोग बैठे हुए हैं अपने अपने तरीके से राय व्यक्त किए हैं, आपकी क्या राय है?
जी। मेरा राय यही है कि जातिवाद पर वोट तो नहीं होता है, लेकिन जिसको जहाँ पे मन करे वहाँ पे वोट देना चाहिए। हम लोग मोदी के वोट देंगे, दूसरा क्या।
अच्छा, मतलब राजनीति में जात पात नहीं होना चाहिए।
हाँ, राजनीति में जात पात नहीं होना चाहिए, जो अच्छा लगे उसको वोट देना चाहिए।
अच्छा, तो मोदी में क्या अच्छा आपको लग रहा है?
मोदी में क्या अच्छा लग रहा है, देश का रक्षा कर रहे हैं। अगर आज वो नहीं रहेंगे प्रधानमंत्री तो पाकिस्तान हम लोग का आज हम लोग दरवाजे पर सो रहे हैं, सोने देंगे? देगा वो सब
अच्छा, पाँच साल पहले जो है वो पाकिस्तान सब गांव गांव से लोगों को उठा के ले जा रहा था क्या?
नहीं उठा कर ले जाए। लेकिन आज के डेट में प्रधानमंत्री जो मोदी हैं, तो मोदी जो हैं तो वो हमारे देश के लिए एक शान नेता हैं। प्रधानमंत्री बहुत अच्छे हैं।
नहीं, वो वो तो हम समझ में आए, बहुत शान के नेता हैं, लेकिन ये बताइए, कह रहे कि यहाँ नहीं रहे, घर में लोग पाकिस्तान में रहने नहीं देगा। तो पाँच साल पहले जो है जब मोदी जी नहीं थे तो पाकिस्तान वाला उठा के लेके चला जाता था यहाँ से।
नहीं ले जाता था, नहीं
हाँ
जहाँ है वहाँ तो उठा कर लेकर जाता था ना।
नहीं ले जाता था, लेकिन हम लोग आज के डेट में मोदी अच्छे नेता हैं।
कहने का बात यह है कि ऐसा मोबाइल नहीं था।
हम लोग।
हाँ, जरा जरा बताइए, हाँ क्या कह रहे थे आप?
मतलब जहाँ है वहाँ तो लेकर जाता था ना। जैसे जम्मू में हम, हमारा भाई है, वहाँ पे कितना मारपीट हो रहा था। इसका पहले कोई ऐसा नहीं था प्रधानमंत्री की रोक दे। यहाँ यहाँ सौ मरने वाला वहाँ एक मरता था, अभी वहाँ तीन सौ मरा है तो यहाँ तैंतीस मरा है, यहाँ चौवालीस मरा है तो वहाँ तीन साढ़े तीन सौ मरा है। इनका जवाब मोदी ना दे रहा है। तो हम लोग
अच्छा, ये ये आपको लगता नहीं कि इससे पहले जब वो वोट मांगने आए तब कहे कि हम पंद्रह लाख रुपया खाता में देंगे, ये विकास करेंगे?
हाँ नहीं, मोदी तो ऐसा नहीं बोले हैं।
आ, न, न, हाँ नहीं वो हाँ, पिछले बार मोदी जी मांगे कि हम देश का विकास करेंगे, आपने भरोसा करके वोट दिया। इस बार आपको कह रहे हैं कि हम राष्ट्र में खतरा नहीं होने देंगे, इस आधार पर वोट वोट दे रहे हैं। फिर आएंगे तो फिर किसी दूसरे मुद्दे को लेकर आएंगे। तो ये आपको लगता नहीं कि ये मुद्दों के आधार बदलते?
मोदी जी जब बोले हैं विकास करने को, तो विकास तो मोदी जी इतना ना कर दिया है
विकास कम थोड़े हुआ है,
हाँ वो बोलिए।
कि कोई भी प्रधानमंत्री होगा तो इतना विकास नहीं होगा।
अच्छा, विकास कुछ किए हैं जरा बताइए तो मोदी जी का।
नहीं नहीं, विकास तो कुछ नहीं किए हैं, एक पैसा नहीं हुआ है विकास के रास्ते से देखा जाए तो।
विकास तो एक पैसा का विकास तो काहे नहीं हुआ है, विकास तो बहुत हुआ है।
विकास तो कुछ नहीं हुआ है।
आज
हाँ, जो विकास होना चाहिए, जो स्टूडेंटों को यदि हो था वो तो सर्विस ले लिए स्टूडेंटों का।
बना
जो बोले थे कितना लाख वोट बोले थे नौकरी देने के लिए, एक भी नौकरी नहीं दी है।
सरकार में बनल बा, वाजपेयी के सरकार में ना बनल।
आ अच्छा जरा,
हाँ वो छोड़ा ना,
तो बनल तो मोदी के राज में नहीं बनल।
अच्छा तो विकास की बात करें जरा, आप भी युवा हैं, जरा बताइए कि आपके गांव में पिछले कह रहे हैं कि विकास, हाँ हम्म
विकास अभी भी नहीं हुआ, जानते हैं पूरा सड़क बन गया है, यहाँ का सड़क देख लीजिए अभी तक ले।
तो यहाँ का एक सड़क दी है, यहाँ राजनीतिक है, यहाँ पर राजनीतिक है, इसीलिए नहीं बना है।
यहाँ का सड़क बनने में आप लोग ना रोके हैं, इसमें राजनीतिक है, हम लोग नहीं रोके हैं तो हमारे यहाँ रोड बन गया।
क्या राजनीति है भाई?
आप लोग रोक रहे हैं, हमारा माल बनाएगा तो कैसा रोड बन जाएगा?
कहाँ नहीं बना है, टोटल रोड कहाँ नहीं बना है।
अच्छा, काहे रोके हुए हैं जरा इधर जरा इधर, अच्छा हाँ इधर इस तरफ आ जाइए, उधर कैमरा, हाँ हाँ हाँ
ये यहाँ पर राजनीतिक है सर, यहाँ पर राजनीतिक हो रहा है, यहाँ पर जातिवाद हो रहा है, इसीलिए रोड नहीं बनता है कि जादव है तो जादव को वोट देगा, कुशवाहा है तो कुशवाहा को वोट देगा, इसी में नहीं बन रहा है।
हम्म तो मतलब रोड बनने में भी जात पात है।
हाँ, रोड बनने में भी जात पात आ रहा है। आज तक तो बाकी रहता, सारा रोड बन गया, देखिए गली गली का रोड बन गया, देखिए मेन रोड बाकी है, वहीं बाकी है जातिवाद के चलते।
इसको कहा है मेन रोड कहाँ है बा, बाकी है?
विधायक जो है सो राजेंद्र राम है नो, काहे नहीं बनवा दिया है अभी तक? चारों ओर का बन गया, देखिए आप ही लोग देखिए ना, कहीं जाते होंगे तो देखते हैं कहीं रोड बाकी है। आ देखिए मेन रोड है।
हम्म हम्म अच्छा जरा हम, हम इनसे पूछते हैं। बाबा एक चीज़ बताइए कि बड़ा अनुभव, आप इस तरफ आ जाइए जरा, इस तरफ आइए तो अच्छे तरीके से हम बात कर पाएंगे।
क्या कहते हैं, बहुत कुछ कह रहे हैं कि ये लोग विकास हो रहा है तो ये हो रहा है, तो जरा मोदी को वोट देना है। आप भी कहे कि मोदी को वोट देना चाहिए, राधा मोहन को हम वोट नहीं दे रहे हैं, तो आपको क्या लगता है क्यों मोदी को वोट देना चाहिए?
हमनी का मोदी के वोट देवे के कोनो अथी नहीं के सुननी। अब गांव वाला लोग जने कहेला उन्हें हमनी के दे दी, हमनी के तो बुड़बक आदमी तो नहीं।
नहीं, आप तो बोले ना कि भाई गांव वाला तो देगा ही देगा, लेकिन आपके भी दिल की बात है कि मोदी को वोट देना चाहिए, तो आपको क्या ऐसा लगा कि मोदी को वोट देना चाहिए?
मोदी का देवे खातिर यह बाकी लोग कहते विकास करता रहे, कुछ मदद करता रहे लोग के, यह सब कहला से।
तो भारत के लिए जो कुछ कर रहा है, जो भी कोई है, तो जिसको अपना सुरक्षित लग रहा है कि ना ये हमारे लिए नेता बढ़िया है, इसलिए यह बात बोले
चलिए, आप भी उसी राय से सहमत हैं,
जी। लेकिन हम वोट देंगे आकाश आकाश सिंह,
वोट दीजिएगा आकाश सिंह को। क्यों? जब सब बात तो सब
वहीं उपेंद्र जी के चलते कि विपक्ष में भी पार्टी होना चाहिए, किसी भी कंडीशन में विपक्ष में पार्टी होना चाहिए।
मतलब बस सब कुछ से आप सहमत हैं कि भाई मोदी जी के हाथों में देश सुरक्षित है, विकास भी हो रहा है, लेकिन वोट देंगे उपेंद्र कुशवाहा पार्टी के, ऐसा क्यों?
हाँ जी, विपक्ष में पार्टी चाहिए।
जातिवाद के चलते सर, सर जातिवाद के चलते, वो जाति जो है ना, वो जातिवाद के चलते वो बोल रहे हैं कि हम उपेंद्र कुशवाहा को वोट देंगे, क्योंकि
हाँ हाँ,
लेकिन सर वो
ये भी कुशवाहा है, वो भी कुशवाहा है। जब तक जातिवाद जो
लेकिन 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 आप भी तो अंधे की तरह बात कर रहे हैं, आप भी जिस तरीके से ये अंधे की तरह बात कर रहे हैं, आप रोजगार की बात नहीं कर रहे हैं, आपके बच्चों को बेहतर शिक्षा मिले इसकी बात नहीं कर रहे हैं, और सबसे ज़्यादा आपको देश की चिंता हो रही है।
लेकिन सर वो भी कुछ
जिस तरीके से ये इनको कह रहे हैं कि जाति बात कर रहे हैं, तो आप भी तो उसी तरीके से बात कर रहे हैं।
सर, जब देशवा बचेगा, जब हम लोग बचेंगे तब ना हमारा लड़का पढ़ेगा लिखेगा।
हाँ हाँ, अच्छा,
और जब देश नहीं रहेगा, जब यहाँ पे जब लोग मारपीट में फंस जाएंगे, लड़का हमारा कहाँ पढ़ेगा?
मतलब इससे पहले दे अच्छा दे हाँ,
सुरक्षित तो हम रहेंगे तब हमारा बाल बच्चा सुरक्षित रहेगा।
बाल बाल बच्चा सुरक्षित रहेगा।
और जब हम सुरक्षित नहीं है तो बाल बच्चा कैसे?
मतलब ये लग रहा है कि देश में ये स्थिति है कि मोदी जी नहीं रहेंगे तो आके पाकिस्तान लूट के चला जाएगा।
एकदम लूटेगा ही लूटेगा, वो तो लूटना ही लूटना है सर।
अच्छा, ये आपको लगता है कि मोदी जी है इसीलिए देश सुरक्षित है?
नहीं, ये तो गलत बात है। कोई रहेगा, कोई प्रधानमंत्री बने उससे हमको कोई मतलब नहीं है, है ना। रही बात है वहाँ से कोई लूट नहीं सकता है, देश कभी भी ऐसे माने सुरक्षित रहेगा।
मतलब प्रधान देश की सुरक्षा।
मोदी जी मोदी जी रहे या ना रहे, देश आज़ाद रहेगा हमेशा के लिए।
हाँ,
ये नहीं है मोदी जी हट जाएंगे तो देश आज़ाद नहीं होगा, घुस के मार देगा कोई। वो सैनिक क्या करेगा वहाँ पर? सैनिकों के ऊपर तो देश टिका हुआ है।
आ, चलिए, वोट इस बार दे रहे हो?
वोट तो नहीं दे रहे हैं, लेकिन मोदी का फैन हूँ।
मोदी को फैन है?
जी।
क्यों फैन है आप मोदी के?
क्योंकि मोदी के एक एक बात में वो ऊर्जावान है, क्योंकि जो भी बात बोलते हैं वो तो ताज़ा कर देता है मन।
अच्छा अच्छा
वो एक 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 बात में कि नई ऊर्जा का उत्पत्ति करता है।
अच्छा,
उनकी एक एक भाषा को हम लोग सुनने के लिए उत्सुक हैं, इसीलिए।
हम्म, मतलब क्या ऐसा लगता है कि मोदी के बात में, मतलब मान लो कि तुम स्टूडेंट हो, पढ़ाई बेहतर हो, स्कूल में शिक्षक कम होता जा रहा है, पढ़ाई चौपट होते जा रहा है, उस पर मोदी जी कुछ नहीं बोलते हैं।
क्योंकि मोदी जी के पहले जो भी सरकार था, उसके पहले जो भी टीचर का बहाली हुआ था, उसमें मुखिया का मुखिया के द्वारा हुआ था। अब आज मोदी सरकार आया है, वो अपने शिक्षा के क्षेत्र में हर क्षेत्र में अच्छा प्रगति करने के लिए नए नए रोजगार लाए हैं।
लेकिन ये जो मुखिया के छात्र के जो बहाल हुआ है उसमें मोदी सरकार भी शामिल था, उसमें Nitish Kumar और सुशील मोदी दोनों सरकार था शामिल कि मुखिया बहाल किया। तो अगर गड़बड़ बहाली हुई है तो उसमें वो भी जिम्मेवार है,
तब उसको सुधार करना चाहिए मोदी को।
करना चाहिए।
जी।
अच्छा,
और उसमें और शिक्षा के क्षेत्र में बच्चों को ज़्यादा महत्व देना चाहिए। और आज का भविष्य बच्चा है, बच्चों के लिए सब कुछ करना चाहिए।
ये लगता है आपको।
जी।
चलिए, यही समझने की जरूरत है। और हम एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, लेकिन ब्रेक पर जाने से पहले समझिए कि एक युवा मन मोदी को लेकर किस तरीके से उनके अंदर में किस तरीके का भाव है। और जब आप सवाल उनसे करिएगा, मतलब जहाँ कहीं भी सवाल हो रहा है मोदी को लेकर, अगर वाकई में देश में खतरा है, इसको लेकर जब आप सवाल करेंगे गांव में, तो फिर वो चीज़ें जो बुनियादी मसले हैं उस मसले पर फिर बा, बातचीत होनी शुरू हो जाती थी। इस युवा मन की आपने बात सुनी कि हम मोदी के भाषण से उत्तेजित हो जाते हैं, हमारे अंदर में एक नई तरह का ऊर्जा का संचार होता है। लेकिन जैसे ही इनसे हम अपने एजुकेशन सिस्टम के बारे में बात किए, इनके टीचर के बारे में बात किए, वो फिर अपने पुराने तरीके से जिस तरीके से वो सोचते थे उस अंदाज में या उसी तरीके से ये सोचना शुरू कर दिया। ये सारे कवायद जो राजनीतिक पॉलिटिकल पार्टी अपने अपने तरीके से वोट की गोलबंदी के लिए कर रहे हैं, उसमें सबसे बड़ी बात यह है कि बुनियादी सवालों को लेकर कौन सा नेता जनता के के दिलों तक पहुंचता है, वोट उन्हीं को मिलेगा। ये लगभग साफ इन इलाकों में घूमने से साफ ये लग गया कि अपने अपने तरीके से गोलबंदी जरूर है, लेकिन जो जनता अपने वोटर के पास या जनता के पास जिस कह सकते हैं कि ऊर्जा के साथ वो पहुंचेंगे या जिस मनोवृत्ति के साथ वो वहां पे पहुंचेंगे, खासकर वो समझाने में अगर कामयाब हो, ये साफ दिख रहा है। और यही वजह है कि दिल्ली चिंतित क्यों है, इन चीज़ों को समझिए। चिंता की लकीरें क्यों उन बार बार दिख रही है, वजह यही है कि अगर चीज़ें गांव तक अगर पहुंच गई कि राष्ट्रवाद को हम कैसे के इतर भी कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिन पर हमें सोचने की ज़रूरत है। ये स्पेस जैसे ही जहां कहीं मिल रहा है, वोट की राजनीति में जो बातें दावे किए जा रहे हैं वो दावे कहीं ना कहीं खोखली होती दिखाई दे रही है। चलिए अब एक छोटा सा हम ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद और ये कुशवाहा जाति के ओपिनियन को आपने देखा, हम और जो जाति हैं उन जातियों के यहाँ भी जाएंगे और जातियों के सहारे ही इस कंस्टिट्यूएंसी के नब्ज को भी सोच समझने की कोशिश करेंगे। साथ ही इस पूरे छठे फेज में क्या हो सकता है इसकी एक झलकियां आप देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। चलिए अब एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं। ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है। और वोटर बोले कार्यक्रम में हमने आपको दिखाया कि कुशवाहा कम्युनिटी क्या सोचता है, वो भी महागठबंधन का एक अंग है और वो ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि हमारे पास कुशवाहा वोटर हमारे साथ हैं। आप महसूस किए कि कुशवाहा वोटर किस तरीके से वोटिंग करने वाले हैं। हालांकि अभी वक्त है, कई चीज़ें बदल सकती है, लेकिन हम अब जिन लोगों से हम बात करना चाहते हैं वो अगर हम बात करें अखिलेश सिंह इससे पहले motihari से सांसद रहे थे, तो तमाम जो जिन वोटरों से हम आपकी बात करेंगे, भूमिहार वोटरों से हम बात करेंगे, वो उस वक्त उनके साथ जातिगत राजनीति रही होगी वजह, क्योंकि वो राजद के उम्मीदवार थे और राजद के उम्मीदवार के रूप में अखिलेश सिंह को सवर्णों का वोट देना काफ़ी मुश्किल था, लेकिन उन्होंने वोट पाया, चुनाव भी जीते। फिर दोबारा वो चुनाव लड़े तो वो अलग बात है, वो चुनाव हार गए, लेकिन वो वो खुलेआम चुनौती देकर वो चुनाव जीते थे। क्या वाकई में इस बार वो अपने बेटे को लेकर यहाँ पे आए हैं तो भूमिहार कम्युनिटी क्या सोचता है और क्या वाकई में इस बार जात के आधार पर ही वोटिंग होगी या फिर हम जो मोदी है तो मुमकिन वाली जो बात चल रही है उसको लेकर भी बातचीत होगी। तो ज़रा हम जानना आपसे ये चाहेंगे कि एक वक्त जब राजद घोर सवर्ण विरोधी रहा है, आप लोग मानते ही हैं, भूमिहार और राजद के खिलाफ रहा है, फिर भी आप लोगों ने अखिलेश सिंह को वोट देकर जीता है। इस बार की क्या स्थिति है?
हम लोगों को तो स्थिति, हम लोग को जो केंद्र में अच्छा सरकार है उस सरकार को बरकरार रख बरकरार रखना है, है ना। इसलिए जो है ना हम लोग हम लोग राधा मोहन सिंह से चाहे अखिलेश सिंह से कोई मतलब नहीं है। हम लोग केंद्र का सरकार अच्छा होना चाहिए, यही हम लोगों को जो मतलब जो सब कुछ है। हाँ, हम
तो जरा ये भी बताइए कि क्या अच्छा है केंद्र की सरकार में से, क्या अच्छा आपको लगा जो?
बहुत अच्छा ही किया। जैसे हम लोग हम हम लोग खुद फौजी थे, फौजियों के लिए जो है ना मतलब बहुत अच्छा काम किए, किसानों के लिए कर रहे हैं। और भी मतलब रोड ऐसा नहीं था, रोड रोड बन रहा है, बिजली हर घर घर पहुंच गया।
आप फौजी हैं, रिटायर?
हम फौजी हैं, रिटायर हैं।
अच्छा ठीक है, बहुत अच्छी बात। एक फौजी से भी हमारी मुलाकात हो गई है। जरा मोदी जी का हम बेहतर तरीके से उनकी बातों को हम समझना चाहते हैं। जरा ये बताइए कि मोदी जी जब दो हज़ार चौदह में चुनाव लड़ने आए थे तो पहली सभा को फौजी को संबोधित किया था उन्होंने और कहा था कि वन रैंक वन पेंशन हम लागू करेंगे, ठीक है ना।
हम्म।
बहुत सारे फौजी संगठन को इसको लेकर आपत्ति है कि उन्होंने जो वादा किया था वो वादा उन्होंने पूरा नहीं किया। तो आप हमें ये बताइए कि वो कौन सा वादा है जिसको मोदी जी पूरा नहीं कर पाए?
वादा तो कोई वैसे वो नहीं मतलब नहीं कर पाए हैं। तो सब बातें जो पूरा जैसे सत्तर साल से सत्तर साल से जो अटका हुआ है केस।
नहीं, अब हम देखिए, आप देखिए, नहीं देखिए, हम वो आप सत्तर साल छोड़ दीजिए, उसी सत्तर साल में आप फौज में बहाल भी हुए हैं, देश के लिए आपने लड़ाई भी लड़ी है, उस सत्तर साल को छोड़ दीजिए, हम सिर्फ चार साल पाँच साल की बात करते हैं।
हम्म
मोदी जी दो हज़ार चौदह में जब चुनाव लड़ने के लिए आए तो सबसे पहले उन्होंने गाजियाबाद के पास या हरियाणा में, ये गुड़गांव इसी के आसपास के इलाके में आप लोगों का एक बड़ा सम्मेलन उन्होंने आयोजित किया था और उन्होंने कहा था कि वन रैंक वन पेंशन, अभी भी बघा में उन्होंने कहा कि हमने ये लागू कर दिया, लेकिन तमाम फौजी के जो रिटायर्ड अधिकारी हैं, कर्मचारी हैं, फौज हैं, लड़ने वाले फौज हैं, वो कहते हैं कि नहीं, उन्होंने जो वादा किया वो पूरा नहीं किया। वो क्या वादा किए थे और क्या पूरा किए, आप फौजी, रिटायर्ड फौजी हैं, जरा उसको एक्सप्लेन कर दीजिए।
वन रैंक का वन रैंक वन पेंशन का जो वादा किए थे वो पूरा किए है, है ना। हम लोग को मिला है, उसका बेनिफिट मिला हुआ है, कोई ये बात नहीं है कि नहीं मिला हुआ है।
तो जरा उसी को एक्सप्लेन करिए ना कि क्या पहले क्या मिल रहा था, आप कब रिटायर्ड हुए, उसके बाद आपको क्या
हम तो दो हज़ार पाँच में रिटायर किए हैं, उसमें मैं उसमें इसे इसे का कोई चर्चा ही नहीं था। ये हम लोग हम लोग भी मतलब रिटायर होने के बाद में जाना कि जो वन रैंक वन पेंशन जो है ना मतलब लागू होने वाला है, और हो गया, हम लोग को उसका बेनिफिट भी मिल गया है।
मतलब क्या बेनिफिट मिला था?
बेनिफिट भी जो हम जो मतलब आज जो भर्ती जो जो हो रहा है जवान, उस रैंक के मुताबिक आज हम लोग को उसके अनुसार पेंशन मिल रहा है।
अच्छा, मिलना शुरू हो गया है।
हाँ हाँ, मिलना शुरू हो गया है।
अच्छा अच्छा, जरा आप बताइए कि अखिलेश जी को इस बार कुछ वोट मिलेगा या फिर मोदी मोदी पर ही वोट पड़ेगा?
हाँ,
नहीं, अखिलेश जी को ही मिलेगा वोट, अखिलेश जी को ही वोट मिलेगा। हमारे गांव में सोलिंग हुआ है भाजपा के समय में, लेकिन सीसी ढलाई, लेकिन इससे पहले जो सोलिंग था वो अखिलेश जी का ही दिया हुआ था, इसलिए इस नहीं कहा जा सकता है कि सिर्फ हंड्रेड परसेंट मोदी जी को जाएगा, अस्सी परसेंट अखिलेश जी को वोट जाएगा,
अच्छा, मतलब इसमें मतलब मोदी जी का कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा?
बीस परसेंट मोदी जी भी ले जाएंगे, ऐसा बात थोड़ी है।
आप तो कुछ नई बात कह रहे हैं।
अखिलेश जी को ही वोट जाएगा।
नहीं, ठीक है, अखिलेश जी को क्यों वोट दीजिएगा?
बोले कि मोदी जी सीसी ढलाई कराए, लेकिन इससे पहले जो खड़ंजा जो कराए हुए थे अखिलेश जी कराए हुए थे, एक बार में कराए हुए थे।
अच्छा, तो विकास के नाम पे वोट दे रहे हैं, लेकिन लोग तो कहेगा कि जाति के नाम पे दे रहे हैं।
विकास करना पड़ जाएगा। नहीं, ऐसा बात जाति पात का बात नहीं है।
हम्म
जाति के बाद राजपूत का वोट कम है motihari में, लेकिन फिर भी इतना दिन से राधा मोहन सिंह लड़ रहे हैं, दूसरा किसी का स्थान नहीं आया है, ये भी तो जातिवाद हो सकता है।
हम्म हम्म हम्म
किसानों के लिए एक दिक्कत है, किसानों के लिए यहाँ पर दिक्कत है कि जो है ना यहाँ पर जो है ना किसान दर दर के ठोकर खा रहे हैं।
हम्म हम्म
यहाँ पर एक शुगर फैक्ट्री नहीं होने के कारण जो है ना मतलब औने पौने भाव में बेच करके जो है ना किसान यहाँ पर बहुत दुखी है।
हम्म एक मिनट,
हाँ, हम लोग को अपने स्वार्थ के लिए नहीं रहना है, किसान के लिए, हर एक आदमी के लिए मरना है, मरना है हमें।
अच्छा, जरा एक चीज़ बताइए कि इसी चीनी में आए थे दो हज़ार चौदह में, तो मोदी बोल के गए कि हम अगली बार आएंगे तो इसी चीनी मिल के शुगर के कैन से हम चाय पिएंगे।
तो वो इतना बड़ा वादा किसान से वो करके गए और आपका चीनी मिल चालू नहीं हुआ, फिर भी कहते हैं मोदी है तो मुमकिन है।
अब सुनिए ना, वो तो वो यहाँ शरीयतपुर में अखिलेश सिंह राय का क्या नाम है, लालू प्रसाद यादव का जो है ना सरकार था, उसमें मैं अखिलेश सिंह जो है ना पूरा जमीन खरीद करके वहाँ पर जो है
सुनाइए ना।
वो दिए
उद्घाटन करके चले गए। कहाँ बन गया अखिलेश सिंह, कहाँ बना करके चले गए?
पंद्रह साल हो गए।
वो भी तो वो भी वो भी तो मतलब नहीं, उस समय मंत्री थे bihar के।
कौन चीज के लिए, क्या खरीद के, क्या कौन चीज करके जमीन क्या खरीद लिए?
जमीन एक्वायर करके जमीन खरीदे खरीदा गया किसानों से, जो हम यहाँ पर शुगर फैक्ट्री बैठाएंगे, नहीं बैठा आज तक। कहाँ बैठ गया शुगर फैक्ट्री वहाँ पर?
अच्छा, किसान को दुगने मूल्य, आप आप भी रिटायर्ड होके, फौजी होके रिटायर्ड होके आप किसान खेती कर रहे हैं, कहे कि हम जो लागत मूल्य है उससे दुगुना हम आपको देंगे, जो बात जो जो बेसिक चीज़ है, तो उस पर आज बात ही नहीं कर रहे हैं कि कितना गुना वो दिए।
क्या क्या समझे नहीं?
मतलब मोदी जी कह रहे थे ना कि भाई जब हम जीतेंगे आप हमको वोट दीजिए, तो किसान का जो लागत मूल्य है उससे हम दुगुना आपको देंगे उसका समर्थन मूल्य, तो उसका दुगुना आपको मिला
नहीं, वो तो नहीं मिला। मतलब जो जैसे अभी जो बनाए थे जो है ना किसान किसानों को जो है ना छः छः हज़ार सालाना जो है ना उनको खाते में दिया जाएगा, और मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है इसके बारे में हम लोगों की जानकारी नहीं है। हम लोग को मिलेगा कि नहीं मिलेगा, क्योंकि हम लोग सर्विस मैन है, एक सर्विस मैन है, हम लोग को मिलेगा कि नहीं मिलेगा उससे हमको कोई नहीं। लेकिन जो बेरोजगार किसान है उसको तो मिलना चाहिए।
नहीं? ठीक है, मिलना चाहिए आपको। क्या कहते हैं, अनाज बेचने जाते हैं तो पहले जो जो बोल के गए वो वादा पूरा किए?
हम अनाज लोग उतना उपजाते नहीं हैं, हम लोग खाने के लिए बस खाने के लिए बस उपजाते हैं कि अपना खा करके अपना ख़त्म कर दे, हम लोग बिक्री नहीं करते हैं अनाज को।
अरे बहुत अच्छा काम करते, जरा हाँ आप ही बताइए।
हाँ।
<laughs> जरा एक एक मिनट समझिए कि जरा इन चीज़ों को समझिए, पीछे भी एक अपना तर्क है।
केंद्रीय मंत्री
हम बात करते हैं इनसे कि फौजी one pension one rank one pension मिला कि नहीं, उसको किस तरीके से उन्होंने अपने तरीके से अपनी बातों को रख दिया। फिर बात इन्होंने हमने किया कि आप किसान हैं, रिटायर्ड होकर आप आए हैं, जो उन्होंने घोषणा की थी कि जो आपका लागत मूल्य है उससे दुगुना हम आपको समर्थन मूल्य देंगे। तो इन्होंने बड़ा किस तरीके से देखिए, गांव राजनीति अगर समझनी हो आपको, इस देश के, के मिजाज को समझना हो तो गांव आइए। बड़ी आसानी से इन्होंने कह दिया कि हम उतना ही उपजाते हैं जितना खाते हैं। ये चीज़ें हैं समझने की ज़रूरत है। अच्छा हाँ, ये बताइए कि
केंद्रीय मंत्री अब देखिए, सेंट्रल गवर्नमेंट का बात लीजिएगा तो विकास हुआ है, लेकिन अगर हमारे ज़िले का बात लीजिएगा, जो कैबिनेट के कृषि मंत्री रह चुके हैं, वो देखा जाए तो इनको वोट नहीं मिलना चाहिए।
हम्म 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 तो काहे वोट दे रहे हैं?
नहीं मिलेगा, इनको वोट नहीं मिलेगा, क्योंकि ये कैबिनेट के मंत्री रह के मोदी जी के साथ में रहने वाला आदमी
हम्म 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 हम्म
का अगर देखा जाए तो क्षेत्र विकास से बहुत पीछे है, बहुत पीछे है।
उस वो अगर याद किया जाए तो वोट इनको नहीं मिलेगा। मोदी जी का याद करके कुछ लोग देगा देगा ही तो उनके नाम पर देगा, इनके नाम पर वोट कट गया,
नहीं तो अब ये भी कहाँ ना वोट मांग रहे हैं। बीजेपी के जितने सांसद हैं वो अब वोट मांग नहीं रहे हैं।
मांगने भी नहीं आ रहे हैं।
नहीं तो मांग मांगना भी नहीं है। जब मोदी जी खुद मांग रहे हैं कि आप हमको वोट दीजिए, आप हमारे सांसद को मत देखिए, तो स्वाभाविक है ना।
लेकिन ले, ले, लेकिन ये सांसद पहली बार नहीं आए हैं, ये सांसद पिछले तीन बार हो चुके हैं।
हम्म हम्म हम्म
इनको देखा जाए तो इनको वोट का मांगने का अभी कोई काम भी नहीं किए हैं कि आके खुद मांगेंगे।
हम्म
मोदी जी तो किए हैं, वो मांगेंगे, क्योंकि वो देखिए अपने देश में जहाँ पर इनकी कोई पार्टी नहीं जीती है, बहुत ऐसे डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पर बीजेपी नहीं है, वहाँ भी इतना ही काम हुआ है जितना motihari डिस्ट्रिक्ट में हुआ है।
हम्म
हाँ, motihari डिस्ट्रिक्ट के मंत्री रह के उससे थोड़ा ज़्यादा काम होना चाहिए ना यहाँ।
क्या होगा इस बार?
इस बार यहाँ motihari से तो अखिलेश जीतेंगे, आकाश सिंह जीतेंगे।
हम्म मतलब राष्ट्र पर जो है सो जाति भारी पड़ेगा।
हम्म। नहीं, जातिवाद का बात नहीं है, यहाँ से motihari से आकाश सिंह भारी पड़ेगा, राधा मोहन सिंह पर आकाश सिंह भारी पड़ेगा।
हम्म नहीं तो वो तो हम समझ गए कि भारी पड़ेगा।
हम्म।
क्या है, जाते ना भारी पड़ेगा।
नहीं, जात भारी नहीं पड़ेगा, काम काम भारी पड़ेगा।
क्या अखिलेश सिंह जो है कोई क्या काम किए?
अखिलेश अखिलेश सिंह पहले यहाँ चीनी मिल नहीं चलवाए राधा मोहन सिंह। मैं देखिए नगर परिषद से लेकर और केंद्र तक भाजपा ही भाजपा है।
हम्म
motihari का नगर परिषद ही भाजपा का, ये भी आपको पता होगा, और केंद्र में ही भाजपा है, लेकिन एगो चीनी मिल नहीं चला।
हम्म
सबसे बड़ा किसान का मुद्दा था चीनी मिल, और चीनी मिल नहीं चला।
हम्म
अगर खाली चीनी मिल चलवा दिए होते तो हंड्रेड परसेंट था कि राधा मोहन जी जीतते।
क्या बात, मतलब वोट नहीं देने का अच्छा बहाना ढूंढ लिया है।
नहीं, वोट हमेशा वोट दिए हैं, लेकिन इस बार चीनी मिल का गुस्सा है।
हम्म अच्छा।
हाँ, मजदूर आत्महत्या करता है और उसको बोला जाता है कि मीडिया को दिखाने के लिए कर ले। मजदूरी वो जानता है जिस जो काम करने के बाद में आपको मजदूरी नहीं मिलेगा। पूरा दिन कैमरा लेके घूम रहे हैं, शाम को जब आपको कंपनी पैसा नहीं देगा तब आपको पता लगेगा मजदूरी क्या होता है।
हम्म अच्छा, तो मतलब इस बार जो है सो चीनी मिल मुद्दा रहेगा और चीनी मिल फौजी हैं।
चीनी मिल पूरा मुद्दा है।
जरा हमको ये बताइए कि आप किस फौज में क्या क्या आप काम करते थे?
हम लोग इन्फेंट्री सोल्जर थे, स्थल सेना का।
अच्छा, तो उस वक्त जो मतलब जो कहते हैं मोदी जी कि हम जो है सो खुली छूट दे रखे हैं, तो बॉर्डर पर जब आप लोग थे तो वो क्या प्रधानमंत्री के यहाँ से आता था कि हाथ बांधे रहिए या फायर कीजिए?
नहीं, उस समय में आदेश तो मतलब से मतलब सेंट्रल का ही जाता था, क्योंकि हमारा रक्षा मंत्री जी जो आदेश देंगे उसी के अनुसार हम लोगों को काम करना था।
हम्म नहीं नहीं, अगर मान लीजिए आतंकवादी से अगर आमने सामने हो गया तो परमिशन की जरूरत रहता था कि लड़ लेते थे?
उस समय में मैं आमने सामने की जब लड़ाई हो गई तो उस समय सामने सामने तो लड़, लड़ना ही है, पीछे क्यों हटना है उस समय में। उस समय भी ऐसे ही था।
ऐसे ही था।
हाँ,
अच्छा, कभी आप लोग पूरे नौकरी पीरियड में ये लगा कि जो देश के रक्षा मंत्री हों या प्रधानमंत्री हों वो किसी कोई किसी ऐसे इशूज को लेके मतलब फौज का मनोबल गिरा रहे हो?
नहीं, मनो मनोबल गिराने वाली बात तो नहीं थी।
फौज के मनोबल गिराने वाली बात कोई नहीं थी।
कभी ऐसा महसूस हुआ कि कोई प्रधानमंत्री या रक्षा मंत्री फौज के मनोबल गिरा रहे हों, पाकिस्तान से बेवजह जो है सो गिड़गिड़ा रहे हों, ऐसा कभी लगा?
नहीं, वो तो सब कांग्रेस की सरकार के मेरे अनुसार मतलब ये सब हुआ, मोदी जी की सरकार में जो है ना ऐसा नहीं हुआ है।
आप देखिए, आप ये हम नहीं पूछ रहे हैं, हम जो सवाल सीधा सवाल पूछ रहे हैं, हम आपसे पूछ रहे हैं, आप फौज रहे हैं, बंदूक लेके सीमा पर आप खड़े रहे हैं, कभी आपको ये महसूस हुआ कि पाकिस्तान के सामने में हमको देश के रक्षा मंत्री के कारण या प्रधानमंत्री के कारण हमको सर झुकाना पड़ रहा है,
हम हमको उस समय में खड़ा के राइफल लेकर के हम लोग खड़े हैं वहाँ पर संतरी के रूप में। अगर हमारे सामने से कोई हमारे ऊपर में अटैक करेगा तो हम उसको छोड़ने नहीं देंगे। हम भी तो हम उसमें पर कोई भी कभी भी परमिशन की कोई ज़रूरी नहीं थी रहे वहाँ पर।
उसके लिए परमिशन की जरूरत नहीं थी? अच्छा, कभी भी सीज फायर होता था तो आप इंतजार करते थे फायरिंग का, परमिशन का, कि फायर करते थे आप?
इसी तरह देखा इंडिया का जितना भी ज़्यादा पोस्ट है सब डाउन में है, पाकिस्तान का पोस्ट है हाई ऊपर में है, है ना।
हम्म, ऊपर में। हम्म, हाँ,
वो उस समय तो जब फायरिंग होगा तो, तो मान लेते हैं कि मतलब ऊपर से फायरिंग होगा तो उस समय तो आदमी बैंकर में छुप बैंक बंद करके रखता था, है ना।
हम्म हम्म
चले जाने के बाद फिर मतलब जहाँ नुकसान होता था वहाँ पर हम लोग का क्या था काम था कि जो है ना मतलब हवाई हमला या मतलब हवाई अटैक सब खत्म हो जाने के बाद हम लोग कब्जा करने के लिए इन्फेंट्री बनाया हुआ है, तो हम लोग कब्जा करने के लिए थे, है ना।
हम्म हम्म
जहाँ मौका मिलता था वहाँ आदमी जाता था।
मतलब इस मौका को लोग रोकते नहीं थे।
नहीं नहीं नहीं, कोई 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 नहीं रोकता था उसको।
चलिए जरा इस माइंडसेट को समझिए कि एक फौजी भी जो बॉर्डर पर लड़ते रहे हैं उनको भी ये किस तरीके से महसूस होता है, जबकि उस वक्त ने किसी पी एम ओ या किसी रक्षा मंत्री की अनुमति की जरूरत नहीं थी। हाथ कैसे बंधा हुआ था वो इसको पूरी तौर से एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे हैं कि हमारे हाथ बंधी हुई थी या फिर अब हाथ आज खुला हुआ है। आपको मोदी में खास क्या लगता है?
मोदी में क्या खास है अब सब पर तो हम लोग बी जे पी हैं हमारे, समझे।
अच्छा, हाँ,
इसलिए हमको जात पात से कोई मतलब नहीं है।
कितने दिनों से बी जे पी को वोट देते आ रहे हैं?
बहुत दिन से, बहुत दिन से वाजपेयी जी
वाजपेयी जी के समय से।
नब्बे परसेंट एक समय था यहाँ से वोट मिलता पड़ता था तो नब्बे परसेंट बी जे पी का जाता था गाँव में।
का हम बी जे पी है।
राधा मोहन सिंह भी जानते हैं।
अच्छा जरा हाँ आप आप ही बताइए।
हाँ
हाँ, मतलब बी जे पी का ये परंपरागत ये इलाका रहा,
हाँ, यही इलाका है, उनसे भी पूछ सकते हैं आप, राधा मोहन सिंह जी से। वो आए थे यहाँ पर, खटिया पर सोए, बोले से ठीक है इतना पानी, जहाँ उनका गाड़ी फंस गया तो हम लोग धक्का दे के बाहर किए। ठीक है, पाँच साल छः साल हो गया वो बात का, चल गए। उसके बाद में झांकी पानी नहीं आया, तो रोड बना कि नहीं बना, तो अखिलेश सिंह ना बनाए हैं।
रोड तो बना हुआ है।
जब वो जीते तब ये रोड बना, और उसके पहले वाला में वो आए यहाँ पर, उनका गाड़ी फंस गया, हम लोग धक्का मार के गांव से बाहर निकाले, इतना पाँक था, कीचड़ था।
अच्छा, ओ अच्छा,
हाँ, बोले से हम पहले जीतेंगे तो सबसे प्रथम काम अगर ईंटा कहीं धराएगा तो बाबू टोला में धराएगा, लेकिन बाबू टोला में धराया क्या, राधा मोहन सिंह भागे, अभी तक नहीं आए, देखने को नहीं मिले, ईंटा कहाँ से मिलेगा।
हाँ, इसीलिए इस बार जो है सो
इस बार तो चेंज हो गया। हाँ, केंद्र में हम लोगों को मोदी चाहिए।
चेंज हो गया।
मोदी खानी सरकार अभी तक नहीं हुआ है।
हाँ
बीजेपी बहुत दिन से, वाजपेयी भी थे, वो भी अच्छा थे, लेकिन इतना अच्छा नहीं थे जितना काम मोदी जी कर रहे हैं उतना कोई नहीं किया है।
हाँ हाँ, अच्छा, हम्म हम्म, हाँ
केंद्र में हम लोग को मोदी जी चाहिए, लेकिन यहाँ पर राधा मोहन सिंह नहीं चाहिए।
हाँ। तो कैसे मोदी जी का हाथ कैसे मजबूत होगा तब?
इस एक से थोड़ा कम होगा अगर।
अच्छा, एगो को पटक देना है।
हाँ, हम बताते हैं, एक मिनट प्लीज थोड़ा रुकिए, हमको ही बोलने दीजिए।
हाँ हाँ, एकदम बोलिए।
काहे कि चिलर होता है ना, उसका एक सौ से भी ज़्यादा पैर होता है।
हम्म हम्म हम्म, हाँ हाँ, आइए इधर।
अगर एक पैर डैमेज हो गया, इसके भरोसे वो चलना बंद नहीं करेगा, चलेगा।
हाँ, अच्छा,
हाँ, थोड़ा अथी होगा, परेशानी होगा, उस तरह है।
हम्म हम्म
यहाँ इनको हराइए राधा मोहन सिंह को, केंद्र में मोदी चाहिए, लेकिन यहाँ पर नहीं।
हम्म हम्म। नहीं तो भाई एगो एगो मान लीजिए एक ही याद है वाजपेयी जी की सरकार एक ही वोट से गिर गया था।
वो तो सही है।
आ? अगर एक वोट से बहुमत नहीं आया बीजेपी को तो एक सांसद से
इस बार तो कहे कि हम अगर झूठ बोलेंगे कहेंगे ठीक है देंगे, लेकिन हम लोग देने वाले नहीं हैं। काहे कि इस बार हम लोग ये चाहते हैं, जनता बुर्बक है, काहे कि हमारा घर का ही प्रॉपर को तोहरी थोड़े हैं सेना एक ही आदमी को बाप विधायक तो उसका बेटा भी विधायक बनेगा, कोई जरूरी नहीं है।
नहीं, झूठ नहीं बोलना है।
पाँच साल पर अगर जनता चलाक है, कोई काम करेगा उसको रखेगा, नहीं करेगा उसको चेंजिंग मारेगा। पार्टी बहुत सारा है।
मतलब इस बार बदलाव करना है।
नहीं सब इस बार बदलाव चाहिए।
इस बार मतलब सही में बदलाव में है या फिर जरा
नहीं नहीं, जाति पात कुछ नहीं, बदलाव
नहीं, हम लोग को तो मोदी चाहिए।
है ना।
हम लोग को मोदी चाहिए, हम लोग मोदी को वोट देंगे।
यहाँ पर मोदी केंद्र में चाहिए, लेकिन यहाँ पर राधा मोहन सिंह नहीं चाहिए। कहे कि बताइए motihari मिल चलाना चाहिए तो गाछी उसका पूरा लिखा लीजिए, सर्किट हाउस पूरा लिखा के आते तो हम लोग वोट देते, आधा लिखा है आधा अधूरा इसलिए नहीं देंगे।
हम लोग राधा मोहन से तो हम लोग खिलाफ थे। ये आज तक किसानों के लिए कोई फायदा नहीं हुआ।
हम्म।
ये motihari मिल बैठ गया, लेकिन मोदी के काम पर हम लोग को मोदी चाहिए।
अच्छा, मोदी में क्या आपको कौन सा काम दिखता है जिस वजह से उनको वोट?
मोदी विकास कर रहे हैं,
हम्म। तो क्या अभी जरा बताइए कि आपके इलाके में मोदी जी का।
मोदी विकास कर रहे हैं। गाँव में हम यूरिया का अथी होता, कहीं कहीं से खोने जाते हम लोग थे, यूरिया हमको मिल रहा है, सड़क मिल गया, लाइन का
हाँ, या अब आए बात की। हाँ हाँ, नहीं सर, नहीं सरा सरा कुरा सरा का लाइन उनमें जैसे मोदी जी की, लेकिन यूरिया में मोदी जी का योगदान है, ये किसान वाली बात हुई ना।
पटवन मिल रहा है थोड़ा बहुत,
हाँ ठीक, हाँ कौन चीज है?
गैस मिल गया बहुत आदमी को, हम लोगों को तो नहीं मिला गैस, गैस सिलेंडर
अच्छा हाँ, मतलब
हाँ
तो हम लोगों को नहीं
यूर
तो गैस
मिला, मिलने
हम्म
गैस सिलेंडर बहुत अथी बी पी एल वाला सबको नहीं मिला, हम लोग तो अपना अथी कर
वाला तो मिला बिहार से
लेकिन यूरिया को लेकर थोड़ा
यूरिया तो हमको लोग को मिला।
हम्म
बाकी यही राधा मोहन तो हम लोग को तो अथी किसान के भाठा बैठा देना।
के जाई जी मुद्दा कहते तो गलत केंद्र में लेकिन सब बात चाहिए कहना खैल बन चीनी शंकर सरिया सरैया।
बैठा बैठा शंकर ट्रोली शंकर सरिया सरैया बाबू टोला, ये भूमिहार की बहुत बड़ी बस्ती है और हम इस माइंडसेट को समझिए कि अपने अपने तरीके से चीज़ों को ये देख रहे हैं।
हाँ,
एक तरफ जातिवादी गठबंधन है, दूसरी तरफ राष्ट्रवाद के नाम पे वोट मांगने की कोशिश हो रही है। दोनों तर, दोनों नज़रियों पर लोगों का की सोच अपनी अलग अलग तरीके से, लेकिन वोट जिनको देना है उनके लिए हमारे पास तर्क है, ये ये महसूस कीजिए। तर्क के सहारे वो कह रहे हैं कि हम वोट मोदी को दे रहे हैं, तर्क के सहारे हम मोदी को क्यों नहीं वोट दे रहे हैं। राधा मोहन सिंह से मेरी नाराजगी क्या है, उसके पीछे भी तर्क।
मतलब ग्रामीण इलाकों में जब आप जाएंगे तो सब कुछ तर्क के सहारे चीज़ों को समझाने की भी कोशिश होती है और रखने की भी कोशिश है। चलिए अब एक छोटा सा हम ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद हम motihari loksabha क्षेत्र के कुछ ऐसे गांव में भी हम आपको ले चलेंगे, क्योंकि देखिए महागठबंधन जातीय गोलबंदी का कुनबा है और उनकी कोशिश है कि हम उस कुनबे को गांव-गांव तक पहुंचाएं और उसके सहारे हम वोट लें। क्या वाकई में ये स्थिति है? इन चीज़ों को समझने की जरूरत है। हमने पांच फेज में आपको दिखाया है कि अलग अलग जातीय गोलबंदी को लेकर भी हमने आपको महसूस कराया कि आखिर वो गोलबंदी क्या है और मोदी फैक्टर कितना महत्वपूर्ण है। चलिए चर्चा जारी रखें, एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है वोटर बोले कार्यक्रम में और हम बात कर रहे हैं motihari loksabha क्षेत्र का। ये हम जिस गांव में हम आए हैं वो गांव सहनी, जिसको मल्ला आप कहते हैं, अलग अलग इलाके में अलग अलग नामों से ये जाने जाते हैं। ये सहनी बहुल गांव है और इस गांव में ये समझने के लिए हमने आपके कुशवाहा के माइंडसेट को भी आपको आपको भी हमने आपको समझाया, दिखाने की ये कोशिश की कि कुशवाहा क्या सोचते हैं। भूमिहारों की आवाज़ को भी आपने हमने आपको सुनाया। और ये सहनी, क्योंकि महागठबंधन का जो अपना समीकरण है उस समीकरण में सहनी वोटर को भी जोड़ा जाता है। अगर पटना में बैठ के अगर हम बात करें तो एक इस तरह से लोग सोचते भी हैं। हाँ, ये ज़रूर है कि जब हम लोगों से बात करना शुरू जानने की कोशिश की तो मुकेश सहनी का नाम ये हर कोई जानते हैं। ज़रा ये बताइए कि मुकेश सहनी को लेकर आप लोग को क्या क्या सूचना है, क्या क्या जानते हैं उनके बारे में?
अथी मलाह के हमनी के उ नेता बाड़न, बढ़िया नेता बाड़न कोनो। त हमारा दिमाग से बा जे उनको कुछ असर यहाँ बा, उनको वोट मिल सकता। इहे बात।
तो उनका महागठबंधन के उम्मीदवार यहाँ पे खड़ा खड़ा है तो उसका असर रहेगा या फिर भाजपा कमल छाप का भी असर रहेगा?
कमलो छाप में ज़्यादा करके कमलो छाप में वोट जाए। कुछ कुछ असर माने मुकेश सहनी के चलते इनका मिल सकता।
लेकिन ज़्यादा वोट मिली कमल छाप के, तो मतलब जाति पाति के बंधन टूट गए।
कमल छाप जी। उ जाति पाति से ना रह गल, काहे से तो जात बा, लेकिन यहाँ से खड़ा तो नहीं खन, ये बात।
मतलब यहाँ से खड़ा नहीं है इसलिए उनको वोट के।
हाँ, कुछ कट जाए जी।
अच्छा बाबा, ये आ, वोट का समय है, वोट क्या सोच रहे हैं इस बार?
का सोच रहे
कुछ सोच रहे हैं कि आपके यहाँ एगो नेताजी पैदा लिए हैं मुकेश सहनी, उसके बारे में कुछ जानकारी है आपको?
ना।
आपको जानकारी नहीं है। वो इस बार वोट वोट देने पर विचार कर रहे हैं?
तहाँ लोग विचार करे तहाँ दियाई।
अभी गांव में इस पर चर्चा नहीं हुआ कि किसको वोट करना है।
ना।
जरा ये बताइए आप लोग कि आपके एक नए नेता उभरे हैं मुकेश सहनी जी, ये सहनी मल्लाह का पूरा गांव है, आप लोग क्या उनके बारे में सोचते हैं?
मिली वोट त एक तरफा वोट त आइले कहियो मिलल बा, आ वही में सब लोग का मिली ना। एक तरफा आइले कहियो कौनो काम भेल बा ना अथी होई, ये त बात बा।
तो क्या क्या लोग सोचते हैं, उनको भी वोट लोग मिलेगा कि बीजेपी को वोट दीजिएगा?
उ त दोनों पार्टी का उ जो सब एक कोई एक आदमी का घर के बात ना बा, कोई अपना अपने के लड़का दू बा तो उ अपना एथी कस्टडी में बा, उ त जे बा से ले अब त सब लोग के मत बा जे अपन अपन एथी अब जेकर जे एथी होई ओमे लोग देबे करी।
हम्म हाँ, जरा आप भी बताइए कि आ, मुकेश सहनी को लेकर सहनी बिरादरी में लोग क्या सोचते हैं?
और सब कोई तो अपना जात पक्ष में वोट देता है, हम लोग भी देंगे।
हम्म
आज तक ले गांव में कोई नेता हुआ है तो कोई कोई काम किया है तो हम लोग भी जात पक्ष के करके वोट देंगे।
हम्म हम्म और मोदी जी को लेकर
नहीं देंगे। वादा किए थे, क्या किए हैं?
हम्म
सबको ये बोले पंद्रह पंद्रह हज़ार रुपया देंगे खाता में, दो दो सौ रुपया में यदि खाता खुलवा दिए।
ये सब आप कहाँ से बोलने लगे? आप पार्टी के वर्कर हैं क्या?
नहीं है, हम कमाते हैं खाते हैं, हम पार्टी के वर्कर कैसे हैं?
अच्छा, कोनो नेता के भाषण उषण सुनने गए थे क्या?
नहीं, हम नहीं जाते हैं सुनने।
ये कहाँ से पंद्रह लाख वाला बात करने लगे?
अब हम भी रहते हैं कहीं दस आदमी सुनते हैं, काम करते हैं, हम हम नहीं सुनते हैं।
हम्म
हम हम तो समस्तीपुर जाते हैं, वहाँ भी हवा पानी है, जाति पक्ष में लोग वोट देगा।
अच्छा, समस्तीपुर गए थे?
हाँ, वो काम करते हैं
कहाँ गए थे समस्तीपुर? अच्छा, यहाँ के रहने वाले समस्तीपुर में क्या काम करते हैं?
पानी टंकी का।
ओ, पानी टंकी का काम करते हैं। मुकेश सहनी, मुकेश सहनी को जानते हैं?
जी जानते तो हैं।
जानते हैं?
जी।
क्या जानते हैं उनके बारे में?
उनको आदमी आया था एक बार मुकेश सहनी के पार्टी में के, तो भाषण वासन कुछ किया माने ऐसे गांव में,
हम्म हम्म
तो वही तो जानते हैं, दूसरा कोई तो नहीं जानते।
अच्छा, तो जात बिरादरी के मतलब के तहत वो आए हुए थे, तो जो पार्टी से खड़ा है या जो पार्टी के गठबंधन में है उसको लोग वोट वोट देगा?
जी जी देगा तो लोग जरूर देगा, वोट तो देवे करेगा, जाति पक्ष के तो लोग खींचबे करता है तो देगा।
लेकिन कह रहे हैं कि यहाँ से उनका पार्टी खड़ा नहीं है इसलिए हम लोग वोट नहीं देंगे,
कह रहा है लोग, तो लोग कह रहा है तो ये समिति में तो हम नहीं है।
हाँ। हम्म
अब मानिए जी यहाँ दस आदमी आए, हमको बुलाएगा तो अभी ना आएंगे, नहीं बुलाएगा तो हम क्या फायदा है आने को, इसी चलते।
हम्म हम्म मुकेश सहनी का नाम सुने हो?
जी सुने तो हैं।
क्या सुने हो उसके बारे में?
उनका बारे में बहुत चार पांच जगह मीटिंग भी सुने हैं उनका बारे में। इसका पहले वो bihar का गाड़ी से पटना और सभी लोग गया था, वो भी सुने हैं, देखे भी हैं।
अच्छा,
जी।
जा, जाति के नाम पर वोट होगा किस बार, कैसे?
सर मेरे हिसाब से जाति के नाम पर होता तो अच्छा रहता।
पता नहीं ये क्या है, अभी तो नाम सुन रहे हैं कि मुकेश सहनी है इधर के पश्चिम पूर्व साइड।
अच्छा, वो आप लोगों के जात के नेता हैं।
हाँ, नेता है।
अच्छा, तो वोट बाट इस बार जात पात पर होगा कि मोदी जी के नाम पर होगा?
अरे इन्हीं को दिया जाएगा, दूसरा के जहाँ महामा होगा, जहाँ यहाँ वोट मिलेगा वहीं दिया जाएगा। जात पात पर हम नहीं जाते हैं, जिसको जहाँ मिलेगा वहीं जाएगा।
अच्छा, तो कैसे अभी क्या क्या चर्चा हो रहा है?
अब हमको मालूम चर्चा नहीं है, अब जो आगा दस दिन के बाद दो दिन के अंदर में था लग जाता है।
अच्छा
हाँ, तो ये कहाँ मिलेगा, कहाँ कैसे होगा, जहाँ बहमा होगा वहीं दिया जाएगा।
अच्छा, ठीक है। अच्छा, ये बताइए कि संगठन के रूप में मुकेश सहनी मतलब अपने सहनी बिरादरी के रूप में संगठन पर कुछ काम किए हैं?
अभी तो यहाँ अभी नहीं किया था वो।
नहीं है।
अभी आदमी सुने हैं ऐसा हमारे नेता है एक मुकेश सहनी जात बिरादरी के। अब आगे ना यदि आदमी जाने का हाँ जीते हैं तो क्या करेंगे नहीं करेंगे।
अभी कोई उनका कोई संगठन उंगठन गांव में नहीं?
नहीं नहीं यहाँ आए हैं,
अच्छा, अभी तक कभी आए भी नहीं है।
नहीं आए।
अच्छा, चलिए। देखिए, ये एक लिटमस टेस्ट है, उस लिटमस टेस्ट के सहारे समझिए। ये motihari जिला के एक बड़ी सहनी के बस जाति की बिरादरी के, के का ये गांव है और गांव में अष्टजाम हो रहा है, अधिकांश लोग उस अष्टजाम में गए हुए हैं। लेकिन बातचीत से आप समझ गए होंगे कि मुकेश सहनी को लोग जानते हैं लेकिन संगठन नहीं है। तो आप पटना में बैठे हुए इस तरह के गठबंधन की बात आप सोच सकते हैं, लेकिन गांव स्तर तक आपकी पकड़ तभी हो सकती है जब वो संगठन आप खड़ा कर सकते हैं। आपके प्रति लोगों में भाव है कि वो मेरा मेरे बिरादरी का नेता है, उनको आगे बढ़ना चाहिए, लेकिन उसके लिए जो कार्यकर्ताओं की फौज होनी चाहिए या आपकी बातों को गांव तक पहुंचा पाए, इसके लिए जो एक कह सकते हैं कि ऊपर से नीचे तक एक कड़ी जो होनी चाहिए थी, वो कड़ी इस चुनाव तक नहीं बन पाया है। इसलिए हम कह सकते हैं कि जो जात के नाम पे गठबंधन बनाने की कोशिश हुई है, उसकी पकड़ ढीली इसलिए दिख रही है कि उनका संगठन नहीं है। चलिए, ये कार्यक्रम अब हम यहीं समाप्त करते हैं। फिर किसी नए मुद्दों के साथ हम वोटर से मुलाकात करेंगे। नमस्कार।